तो SEBI क्या है? SEBI है securities and exchange board of India. तो securities and exchange board of India इसका फुल नेम है और ये स्टैब्लिश हुई थी ट्वेल्थ अप्रैल 1988 को। किसके थ्रू? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के through. Ministry of finance means government, central government की मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के थ्रू ट्वेल्थ अप्रैल 1980 को ये स्टैब्लिश हुई थी। लेकिन इन अगर हम बात करें इसके एक्ट की कि SEBI का एक्ट कब पास हुआ था, तो SEBI का एक्ट ट्वेल्थ जून 1992 को पास हुआ था। सो SEBI एक्ट 1992 है। और जब ये पूरा नॉर्म्स और रूल्स की किसके अकॉर्डिंग SEBI की क्या रूल्स है, क्या प्रोविजंस रहेंगे, कैसे वर्किंग होगी, वो सारी चीज़ें यहाँ पे फ्रेम हुई। तो तब जाके ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी बनी। तो is a statutory regulatory body that was established by the government of India in 1992 for protecting the interest of investor investing in securities along with regulating the securities market. So main objective क्या हो जा रहा था, इसको इसी पर्पज़ के लिए स्टैब्लिश किया गया था कि जो इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करे, कंपनीज उनको चीट ना करें, जहाँ जिन जगह पे जिन चीज़ों में वो इन्वेस्ट कर रहे हैं तो कंपनीज उनको चीट ना कर सके, और आ, किस तरीके से पूरा वो मार्केट रेगुलेट हो, सिक्योरिटी मार्केट, इसका भी पूरा वर्क SEBI के लिए डाला गया कि SEBI इन चीज़ों को डील करेगी। तो इसी पर्पज़ से SEBI को स्टैब्लिश किया गया था। SEBI also regulate how to stock market and mutual fund fund functions. तो कैसे स्टॉक मार्केट काम करेगा, उसकी वर्किंग कैसे होगी, म्यूचुअल फंड कैसे वर्क करेगा, ये सब भी SEBI ही रेगुलेट करती है। तो SEBI की जो हेडक्वार्टर है, मेनली जो बिजनेस डिस्ट्रिक्ट है वो कहाँ पे है, बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स इन मुंबई, मुंबई में। और इसका नॉर्दर्न, ईस्टर्न और साउथर्न वेस्टर्न रीजनल जो ऑफिस है वो न्यू दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई एंड अहमदाबाद में है। तो ये इनके पूरा ऑफिस का हो गया। अब हम बात करते हैं कि SEBI को ऑब्जेक्टिव क्या है। तो जो कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है हम उसको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्या हो गया कि स्टॉक एक्सचेंज की जो एक्टिविटी है उसको रेगुलेट करना, मतलब स्टॉक एक्सचेंज कैसे वर्क करेगा, उसकी फंक्शनिंग कैसे होगी, ये कौन रेगुलेट करता है, SEBI, इसी के अकॉर्डिंग वो वर्क करेंगी। तो और दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या हो गया, इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करना। ये सबसे इनका इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है कि SEBI क्या करती है कि जो इन्वेस्टर्स हैं वहाँ पे उनके राइट्स को, उनके इंटरेस्ट को, उनके हित को, इंटरेस्ट मतलब ये जो अमाउंट इंटरेस्ट मिलता है वो नहीं, उनके हित को प्रोटेक्ट करती है कि उनके साथ कुछ भी गलत ना हो, जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो सेफ रहे, कहीं भी कोई प्रॉब्लम ना आने पाए। Then क्या करती है, ये प्रिवेंट करती है किसी भी तरीके से फ्रॉडलेंट प्रैक्टिस प्रैक्टिसेस को या मॉल माल प्रैक्टिसेस के, जो कि स्टॉक एक्सचेंज में जनरली लोग करते हैं कि ट्रेडिंग के ड्यूरेशन में गलत इन्फॉर्मेशन देना, गलत तरीके से वर्क कर देना, तो वो इन सब चीज़ों को रोकती है। ये भी इन्हीं का काम है, SEBI का ही मेन ऑब्जेक्टिव था। इसके अलावा SEBI और क्या डिसाइड करती है कि जो भी इस पूरे स्टॉक एक्सचेंज में जो फाइनेंशियल इंटरमीडिएरीज हैं, मीन्स जो इन्वेस्टर और कंपनी के बीच में जो डील कर रहे हैं, वो लोगों के लिए क्या कोड ऑफ कंडक्ट होगा, उन्हें किस तरीके से काम करना चाहिए, आ, उनके क्या नॉर्म्स होंगे, वो भी कौन डिसाइड करेगा, SEBI डिसाइड करती है, ये भी उन्हीं का ऑब्जेक्टिव है। तो फाइनेंशियल इंटरमीडिएट्स मतलब जैसे अंडरराइटर्स हो गए, ब्रोकर्स हो गए, मर्चेंट बैंकर्स हो गए, पोर्टफोलियो मैनेजर्स हो गए, ये सारे के सारे फाइनेंशियल इंटरमीडिएट्स की कैटेगरी में आते हैं और इनके लिए कोड ऑफ कंडक्ट भी SEBI डिसाइड करती है। तो ये भी SEBI के ही ऑब्जेक्टिव में आ जाता है। इसके अलावा SEBI को बैलेंस मेंटेन करके रखना होता है कि जो भी स्टैट्यूटरी रेगुलेशन है वो भी अच्छे से हो सके और जो SEBI की वर्किंग है, SEBI का जो मेन फंक्शन है वो भी अच्छे से परफॉर्म हो सके। उसके बाद हम देखते हैं कि SEBI के फंक्शन क्या क्या हैं, राइट। तो SEBI के फंक्शंस को हम तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रोटेक्टिव फंक्शन क्या है। प्रोटेक्टिव फंक्शन जैसा नाम सजेस्ट कर रहा है कि प्रोटेक्शन के लिए, कि कुछ भी मतलब किसी के साथ भी कुछ गलत ना होने पाए, उस पर्पज़ से ये क्या क्या वर्क करती है। तो ये क्या करती है, इनसाइडर ट्रेडिंग को प्रोहिबिट करती है। अब प्रोटेक्टिव प्रोटेक्शन किसको देगी, इन्वेस्टर को प्रोटेक्ट करने के लिए है। सो ये क्या करती है, इनसाइडर ट्रेडिंग को प्रोहिबिट करती है, रोकती है। तो हमारे यहाँ इनसाइडर ट्रेडिंग क्या है, पूरी तरीके से इलीगल है। इनसाइडर ट्रेडिंग मतलब क्या हो गया कि जैसे देखिए स्टॉक मार्केट में डीलिंग होती है, तो स्टॉक मार्केट में कैसे डील होती है, शेयर्स की प्राइजेस बढ़ जाती हैं, शेयर शेयर की प्राइजेस डाउन हो जाती हैं, जो स्टॉक्स हैं, जो सिक्योरिटीज़, उनकी प्राइजेस कभी अप कभी डाउन हो रही होती हैं। तो जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो क्या करते हैं, जब प्राइस कम होती है तो उसको परचेज कर लेते हैं, जैसे प्राइस रेज होती है उसको क्या कर देते हैं, सेल कर देते हैं। तो और ये प्राइस इंक्रीज और डिक्रीज कहीं हद तक हम बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, पर हाँ एक फैक्टर अगर लेके चलते हैं डिमांड और सप्लाई, तो हाँ डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे भी चलता है। अब डिमांड जैसे मान लीजिए बायोटेक है, बायोटेक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, तो बायोटेक की क्या हो गई, आपका कोरोना वायरस की वैक्सीन्स के लिए वर्क कर रही है। तो अब हमें पता है कि हमें जैसे ये बात पहले से किसी को पता चल गई कि बायोटेक का क्या हो गया, बायोटेक को अभी गवर्नमेंट मंजूरी देने वाली है, इनका बहुत बड़ा प्रोजेक्ट पास होने वाला है, ये इंटरनल इन्फॉर्मेशन थी। अब ये इन्फॉर्मेशन किसी ने मार्केट में लीक कर दी, जब मार्केट में लीक कर दी तो क्या हो गया, लोगों को पता चल गया कि अच्छा बायोटेक में कुछ अच्छा खासा होने वाला है, इनका एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट पास होने वाला गवर्नमेंट। अब ये कैसी इन्फॉर्मेशन थी, वो इंटरनल इन्फॉर्मेशन थी, टाइम के अकॉर्डिंग ये आता तो टाइम के अकॉर्डिंग इसके रेट इंक्रीज या डिक्रीज होते हैं, लेकिन अब कुछ लोगों के थ्रू ये इन्फॉर्मेशन लीक हो गई। अब जिनको ये इन्फॉर्मेशन पता चली, एक या दो लोग, वो क्या करेंगे, fatafat बायोटेक के बहुत सारे शेयर्स को परचेज कर लेंगे। तो वो हब में क्या किए अपने आप से, अब उस टाइम तो नॉर्मल रेट चल रहा होगा, क्यों, क्योंकि अभी तो प्रोजेक्ट पास नहीं हुआ है, अभी तो मार्केट में उसकी डिमांड नहीं आई है, तो शेयर्स क्या हो गए, नॉर्मल रेट में ट्रेड हो रहे हैं। पर इनको पता चल चुका है, तो ये जो एक दो लोग हैं इन्होंने क्या किया, इनसाइडर इन्फॉर्मेशन निकाल ली और इन्होंने क्या किया, बहुत लॉट में शेयर्स को परचेज कर लिया कम दामों पे। अब जैसे ही गवर्नमेंट की साइड से वो प्रोजेक्ट पास हो गया, मार्केट में न्यूज़ आ गई, न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ आ गई कि बायोटेक का ये प्रोजेक्ट पास हो गया, तो अब क्या हो गया, लोग क्या सोचेंगे, अरे ये तो बहुत प्रॉफिट कमाने वाली कंपनी है, तो मतलब ये डिविडेंड भी बहुत अच्छा देगी, तो चलो इसके शेयर्स परचेज करते हैं। अब ये जो जिन्होंने परचेज करके हब में रखा था वो क्या करेंगे, वहाँ पे अपना आपको रेट लगाना पड़ता है कि हम इस रेट पे सेल करेंगे इन शेयर्स को। तो ये क्या करेंगे, प्राइसेस हाई करके सेल करेंगे, क्योंकि लोगों को खरीदना है, इसमें इन्वेस्ट करना है, तो वो क्या करेंगे, हाई प्राइस पे शुरू कर देंगे।
ऐसा क्यों हो पाया? कुछ लोगों के हाथ में पूरे शेयर्स आ गए, तो ये क्या हुआ, इनसाइडर ट्रेडिंग की वजह से। इनसाइडर ट्रेडिंग के तो ये पूरा इलीगल टर्म हो गया कि इंटरनल न्यूज़ आपको मार्केट में फ्लो हो गई, एक दो लोगों के पास इंटरनल न्यूज़ आ गया, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने होर्डिंग करके रख ली शेयर्स की और बाद में अपने मनचाहे रेट पे शेयर्स को सेल किया। तो SEBI इसको प्रोटेक्ट करती है क्योंकि इससे जो नॉर्मल इन्वेस्टर्स हैं उनको लॉस होता है, राइट। तो ये चीज़ एक इनसाइडर ट्रेडिंग हो गई। इसके अलावा चेक प्राइसिंग रिगिंग, ये क्या करती है, प्राइस रिगिंग को चेक करती रहती है। Price rigging in the sense price fixing. Price rigging British term है, वहीं के अगर आप अमेरिकन टर्म की बात करें तो उसको प्राइस फिक्सिंग कह देते हैं। तो कुछ कंपनीज क्या करती हैं, जो स्टॉक जो ये रेगुलेट कर रहती हैं, स्टॉक रेगुलेटर्स होती हैं, वो क्या कर लेती हैं, प्राइस फिक्स कर लेती हैं, मिनिमम और लोअर प्राइस फिक्सिंग होती है। अब ये क्या करते हैं, उसके अकॉर्डिंग अपना जो है शेयर्स ट्रेड करते हैं कि हम प्रॉफिट ज़्यादा कमा सकें। तो ये जो है गलत हो जाता है। अब जैसे इनसाइडर ट्रेडिंग की बात कर ले तो, या प्राइस रिगिंग की बात करते हैं तो अभी जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ थी, उसको स्टॉक मार्केट ने पूरा वन ईयर के लिए बैन कर दिया है कि वो डेरिवेटिव जो जैसे सिक्योरिटीज़ होती है ना, शेयर्स, बॉन्ड्स, डिबेंचर्स, वैसे डेरिवेटिव भी सिक्योरिटीज़ होती हैं, तो डेरिवेटिव में डील नहीं कर सकती हैं स्टॉक मार्केट में पूरे एक साल के लिए। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ पे एक साल का बैन भी लगाया, प्लस पेनाल्टी भी चार्ज की। तो ये क्या हुआ, ये इन्हीं वजह से हुआ, प्राइस रिगिंग वगैरह और इनसाइडर ट्रेडिंग की वजह से हुआ। And then promoting fair practices, तो ये क्या कहती है, ये, ये SEBI का काम क्या होता है कि फेयर प्रैक्टिसेस, मतलब आप अच्छे तरीके से काम करो, इस तरह से मॉल प्रैक-, माल प्रैक्टिसेस मत करो कि झूठ मूठ की खबरें फैला दो मार्केट में। आपको हर्षद मेहता का केस याद हो, बहुत बड़ा स्कैम था हर्षद मेहता का, तो वो भी इन्हीं सब चीज़ों के थ्रू, इनसाइडर ट्रेडिंग वगैरह के थ्रू, प्राइस रिगिंग के थ्रू ही हुआ था। तो वो कहते हैं कि ऐसी चीज़ें ना हो, तो उस पर बैन करके और उनको ज़्यादा पेनाल्टी चार्ज करके लोगों को मैसेज देती है और फेयर प्रैक्टिसेस को प्रमोट करती है। फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोवाइडर, तो SEBI ये भी करती है कि न्यूज़ आपको एजुकेशन प्रोवाइड करती है, छोटे छोटे टर्म्स के बारे में इंफॉर्मेशन देती है। आप देखेंगे कि छोटे मोटे ऐड आते रहते हैं जो SEBI के थ्रू रेगुलेट किए जाते हैं कि जिससे इन्वेस्टर्स को उस बारे में आइडिया लगे। आप रेडियो पे सुनेंगे तो रेडियो पे भी छोटे मोटे ऐड बना के वो न्यूज़ देती है कि SEBI के अकॉर्डिंग आप किसी की कहीं भी बातों में इन्वेस्ट मत करें। इस तरह से छोटे मोटे ऐड देके वो फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोवाइड करती रहती है, राइट। अब बात करते हैं रेगुलेटरी फंक्शन की। सो रेगुलेटरी फंक्शन, ये तो प्रोटेक्टिव फंक्शन हो गए। क्या क्या हो गया, इनसाइडर ट्रेडिंग को प्रोवाइड करना, प्राइस रिगिंग को प्रोवाइड करना, फेयर प्रैक्टिसेस को प्रमोट करना और फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोवाइड करना। अब रेगुलेट कैसे करना है ना, रेगुलेशन इनका वर्क कैसे होगा उसकी भी फंक्शनिंग है। तो ये क्या करती है, रूल्स एंड रेगुलेशन को फ्रेम करती है, गाइडलाइंस देती है कि आपको काम कैसे करना है, आपका कोड ऑफ कंडक्ट कैसा होना चाहिए। सभी कॉर्पोरेट्स को, इंटरमीडियरीज को, कंपनीज को, सभी को बताती है कि आपको इस तरीके से काम करना चाहिए। अगर आप स्टॉक मार्केट में डील कर रहे हैं तो आपको ये नॉर्म्स फॉलो करने पड़ेंगे। फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज कोई बनना चाहता है, ब्रोकर बनना चाहता है तो आपके पास कैपिटल कितनी होनी चाहिए, आप किस तरह के होने चाहिए, कितने लोग होने चाहिए, पूरे कोड ऑफ कंडक्ट, पूरे नॉर्म्स यहाँ पे आपको SEBI की गाइडलाइंस में मिल जाते हैं। सभी के लिए रहते हैं, मर्चेंट बैंकर, पोर्टफोलियो मैनेजर, सभी के, अंडरराइटर सभी के लिए होते हैं। तो ये इसके बेसिस पे क्या करती है, रेगुलेटरी फंक्शन को परफॉर्म करती है।
टाइम टू टाइम क्या करती है, क्वेश्चन इंक्वायरीज करती रहती है, स्टॉक एक्सचेंज की में ऑडिट कराती रहती है कि चीज़ें सही से हो रही कि नहीं, चेक करती रहती है। और इसके अलावा क्या करती है, stock brokers, merchant bank brokers जो होते हैं, इन सब की वर्किंग को रेगुलेट करती है, चेक भी करती है, रेगुलेट भी करती है कि सही तरीके से ये वर्क करें और जैसे जैसे बताया जा रहा है मतलब जो गाइडलाइंस है उसके अकॉर्डिंग ये फॉलो करें। इसके अलावा आप क्या फंक्शन हो गया, डेवलपमेंट फंक्शन। तो प्रोटेक्ट कर रही है इन्वेस्टर को, जो वर्किंग हो रही है उसको अच्छे से रेगुलेट करा रही है। इसके अलावा डेवलपमेंट भी करती है। तो डेवलपमेंट कैसे करती है, इंटरमीडिएट्स जो होते हैं जो सिक्योरिटी मार्केट को डील कर रहे थे उनको ट्रेंड करके, उनको नॉलेज प्रोवाइड करके भी ये क्या करती है, उनकी डेवलपमेंट करती है। तो it's all about the function of SEBI, protective, regulatory and development. तो ये पूरा हमने फंक्शन और ऑब्जेक्टिव और मेन मोटिव SEBI को देख लिया। सो आई होप आपको थोड़ा बहुत क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best, keep watching, thank you so much.